हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, राजस्थान pashu parichar bharti परीक्षा 2024 एनिमल अटेंडेंट के लिए दोस्तों आज का ये मॉडल पेपर भाई 22वां आज आपके सामने लेकर आ चुका हूं, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। जी हाँ मेरे प्यारे साथियों, प्रत्येक क्वेश्चन के एकदम फुल डिटेल के साथ एक ऑथेंटिक सॉल्यूशन दोस्तों देखने को मिलता है, जो सीधा दोस्तों आपकी एग्जाम में एक रामबाण, एक मील का पत्थर दोस्तों साबित होगा। बिल्कुल दोस्तों यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में भाई हूबहू हूबहू दोस्तों आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ये दोस्तों मैं आपको दावे के साथ बता रहा हूँ, एक ऑथेंटिक, एक यूनिक और एक जेन्युइन कंटेंट द्वारा तैयार किया गया मॉडल पेपर है दोस्तों। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि दोस्तों इन क्वेश्चन को भाई गोल के पिजाना, अगर आप आपकी एग्जाम तक दोस्तों आप आपकी एग्जाम तक अगर हमारे इन मॉडल पेपर्स के एग्जाम सीरीज को भाई कंटिन्यू देखते हो ना, तो आपकी एग्जाम में आपकी किस्मत कितनी औकात नहीं कि आपके सिलेक्शन को रोक ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस बाईसवें मॉडल पेपर का पहला प्रश्न क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, पहला ही प्रश्न भाई बड़ा गजब का है। बूंदी के गढ़ पैलेस में दोस्तों चित्रशाला का निर्माण किसने करवाया था? देखिए क्वेश्चन तो बड़ा इजी है दोस्तों, है ना, आपको क्वेश्चन इजी दिख रहा होगा, लेकिन दोस्तों जो इसकी आपको एक्सप्लेन देखने को मिलेगी ना, है ना भाई, एक्सप्लेन दोस्तों आपको इसकी जो देखने को मिलेगी वो दोस्तों बड़ी गजब की देखने को मिलेगी, आपकी एग्जाम में एक रामबाण दोस्तों साबित होगी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। महाराव उमेद सिंह ने दोस्तों बूंदी में चित्रशाला का निर्माण कराया था। अगर दोस्तों आपको पूछ ले, यहाँ पर नोट करना, अगर पूछ ले बूंदी में रंगशाला का निर्माण किसने कराया था, बूंदी में रंगशाला का निर्माण किसने कराया था, तब दोस्तों आपको करना है छत्रसाल। छत्रसाल ने भाई रंगशाला का निर्माण करवाया था। अगर आपको पूछे बूंदी चित्रकला शैली का स्वर्ण काल या गोल्डन पीरियड दोस्तों किस शासक के शासनकाल को कहा जाता है, तो दोस्तों इसी उमेद सिंह के शासनकाल को बूंदी चित्रकला शैली का स्वर्ण काल कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रट लेना। और दोस्तों यहाँ पर देखिए ये हमारा है भाई उमेद सिंह, राव अनिरुद्ध सिंह की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो इसकी एक रानी है दोस्तों लाड कंवर नाथावती, है ना, लाड कंवर नाथावती दोस्तों इसकी रानी का नाम है। इसने दोस्तों बूंदी में भाई कौन सी झील का निर्माण करवाया था, तो रानी जी की बावड़ी का, सॉरी रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था, झील का नहीं भाई, रानी जी की बावड़ी का निर्माण करवाया था लाड कंवर नाथावती ने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। ये किसकी रानी है, इसी राव अनिरुद्ध सिंह की दोस्तों रानी है, इस बात का भी ध्यान रखना, ठीक है। अगर दोस्तों आपको पूछे कि बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण किसने करवाया था, चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण दोस्तों किसने करवाया था, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो दोस्तों नोट करना, बूंदी के महाराव राव अनिरुद्ध सिंह ने दोस्तों दाभाई देवी की स्मृति में, किसकी स्मृति में, दाभाई देवी की स्मृति में दोस्तों बूंदी में चौरासी खंभों की छतरी का निर्माण करवाया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर करना है, ठीक है भाई। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा।
यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुमाण रासो का रचनाकार कौन था? जाजिक जीवन, दलपत, जोधराज या दोस्तों ईसरदास। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दलपत विजय, उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों राजस्थान साहित्य के जितने भी भाई रासो है ना, जितने भी रासो है जो अक्सर दोस्तों राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आरएसएसबी द्वारा दोस्तों अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो सभी दोस्तों आप एक साथ एक नज़र में भाई यहाँ पर देख लीजिए। देखिए पृथ्वीराज रासो की अगर मैं बात करूँ, पृथ्वीराज रासो इसके रचयिता दोस्तों कौन है? तो यहाँ पर दोस्तों नोट करना है, पृथ्वीराज रासो के रचयिता है चंद्रवरदाई, चंद्रवरदाई दोस्तों, ठीक है, ये पृथ्वीराज रासो के रचयिता है। अगर दोस्तों आपको पूछ ले कि बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है, बीसलदेव रासो के रचयिता कौन है दोस्तों, तो आपको क्या करना है भाई यहाँ पे नोट करना, नरपति नाहल है, नरपति नाहल है दोस्तों, ये बीसलदेव रासो के रचयिता है। जोधराज दोस्तों हमारे हमीर रासो के रचयिता हैं, हमीर रासो के रचयिता दोस्तों अगर आपको पूछे तब करना आपको जोधराज, ठीक है। इसके अलावा अगर आपको पूछे दोस्तों सगत रासो के रचयिता, सगत रासो के रचयिता भाई कौन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है सगत रासो, तो इसके रचयिता है गिरधर आसिया। कौन कौन है दोस्तों? गिरधर आसिया, ये इसके रचयिता हैं गिरधर आसिया, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। सगत रासो हो गया कंप्लीट। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर पूछ ले सती रासो, कि सती रासो के रचयिता कौन है, तो दोस्तों हमारे वंश भास्कर के जो लेखक है सूर्यमल मिश्रण, सूर्यमल मिश्रण दोस्तों ये सती रासो के रचयिता है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना। और इसकी एक फेमस रचना भी है दोस्तों, कौन सी है भाई? वंश भास्कर, जिसमें बूंदी राज्य के इतिहास का वंश भास्कर, जिसमें बूंदी राज्य के इतिहास का क्या मिलता है, उल्लेख मिलता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपका पूरा कंसेप्ट एकदम क्लियर हो चुका होगा, और मुझे नहीं लगता दोस्तों इन रासों के बाहर अगर कोई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो भाई रट लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर देखिए दोस्तों विक्रम संवत के किस माह में गणगौर का त्यौहार मनाया जाता है? दोस्तों आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का कमेंट आता है कि सर आप क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा इजी है, थोड़ा सा दोस्तों एक एक लेवल ऊपर कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना ये बात दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ये जो मॉडल पेपर है ना, ये दोस्तों इसी के द्वारा भाई पूछे गई एग्जाम में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, है ना। और दोस्तों एग्जाम में आए हुए कोई क्वेश्चन भाई इजी नहीं होता, एग्जाम में सभी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, तो दोस्तों कोई लेवल नहीं होता, सब दोस्तों एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। एग्जाम में दोस्तों कैसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये बात कहाँ पर लिख रही है भाई कि एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे, किसी भी प्रकार का दोस्तों क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में। और दोस्तों जो मैं आपको एक्सप्लेन बताता हूँ क्वेश्चन की, वो अपनी नोटबुक में नोट कर लीजिएगा, है ना, बड़ी गजब की एक्सप्लेन है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आगे भाई गणगौर किस माह में दोस्तों मनाई जाती है? चैत्र में, वैशाख में, फाल्गुन में या श्रावण में। तो दोस्तों गणगौर का त्यौहार मनाया जाता है तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर। तो दोस्तों इसका ध्यान रखना, तीज त्योहारा बावड़ी का मतलब होता है दोस्तों कि त्योहारों का आगमन होता है, त्योहारों का जो आगमन होता है वो दोस्तों कौन से त्यौहार से होता है, तो वो तीज से होता है। और त्योहारों का समापन दोस्तों गणगौर से होता है, और गणगौर मनाई जाती है हमारी चैत्र माह में। उत्तर नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा, एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको तीज पूछे तो तीज हो जाएगा दोस्तों हमारा श्रावण माह में श्रावण शुक्ला तृतीया को क्या मनाई जाती है? श्रावण शुक्ला तृतीया को तीज मनाई जाती है, ठीक है ना। श्रावण शुक्ला तृतीया को क्या मनाई जाती है? तीज। अगर दोस्तों चैत्र शुक्ला तृतीया को पूछे, चैत्र शुक्ला तृतीया को पूछे, तब दोस्तों आपको करना है गणगौर मनाई जाती है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हम थोड़ी सी गणगौर की बात कर लेते हैं, यहाँ पे नोट करना, हम थोड़ी सी दोस्तों गणगौर की बात कर लेते हैं। गणगौर का त्यौहार दोस्तों 18 दिन तक मनाया जाता है, पहली बात। दूसरी बात देखिए दोस्तों राजस्थान में कहाँ कहाँ की गणगौर फेमस है, तो यहाँ पे नोट करना, राजस्थान में गणगौर का त्यौहार कब मनाया जाता है? अभी मैंने आपको बताया ना, चैत्र शुक्ला तृतीया को, चैत्र शुक्ला तृतीया को। ये बात दोस्तों मैं इसलिए बता रहा हूँ कि इसके पीछे लॉजिक है। आगे देखिए, अगर आपको पूछ ले दोस्तों राजस्थान में बिना ईसर की गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध है, बिना ईसर की गणगौर भाई कहाँ की प्रसिद्ध है, तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, ये जैसलमेर की प्रसिद्ध है बिना ईसर की गणगौर। और ये कब मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है दोस्तों चैत्र शुक्ला चतुर्थी को, चैत्र शुक्ला चतुर्थी को, गणगौर के एक दिन जस्ट बाद में दोस्तों चैत्र शुक्ला चतुर्थी को बिना ईसर की गणगौर मनाई जाती है, ठीक है। ये जैसलमेर की प्रसिद्ध है। अगर आपको पूछ ले कि दोस्तों राजस्थान में गुलाबी गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध है, गुलाबी गणगौर दोस्तों राजस्थान में कहाँ की प्रसिद्ध है, तो ये मनाई जाती है दोस्तों, ये नाथ द्वारा की प्रसिद्ध है गुलाबी गणगौर। नोट कर लेना भाई, नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है गुलाबी गणगौर, ठीक है। और ये मनाई जाती है हमारी चैत्र शुक्ल पंचमी को, चैत्र शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है, ठीक है। अब देखिए गणगौर पूछे तो चैत्र शुक्ल तृतीया, बिना ईसर की गणगौर पूछे तो चैत्र शुक्ल चतुर्थी, गुलाबी गणगौर पूछे तो दोस्तों नाथद्वारा की प्रसिद्ध है, ये चैत्र शुक्ल पंचमी को मनाई जाती है, ठीक है। आपको इतना पूरा कंसेप्ट क्लियर। इसके अलावा अगर आपको पूछे राजस्थान में दींगा गंवर, दींगा गंवर, दींगा गंवर या दोस्तों दींगा गणगौर या दींगा गणगौर दोस्तों कहाँ की प्रसिद्ध है, अगर आपको क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछ ले तो यहाँ पे नोट करना, अगर ऑप्शन में उदयपुर हो, उदयपुर हो और ऑप्शन में अगर जोधपुर भी हो, जोधपुर भी हो, तो दोस्तों आपको करना है उदयपुर। इस बात का ध्यान रखना, क्या करना है, उदयपुर करना है। अगर उदयपुर ऑप्शन में नहीं है तब आपको करना है जोधपुर, ठीक है। अगर दोनों ऑप्शन में आ जाए तब आपको उदयपुर करना है। अगर क्वेश्चन देखिए एग्जाम में इस प्रकार पूछ ले कि दींगा गणगौर कहाँ मनाई जाती है, उदयपुर में मनाई जाती है, आपको मालूम पड़ गया। एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों ये पूछा गया है कि दींगा गणगौर मेवाड़ के किस शासक के समय प्रारंभ की गई, तो यहाँ पे नोट करना मेवाड़ के शासक राज सिंह के समय, मेवाड़ के शासक राज सिंह प्रथम के समय दोस्तों ये गणगौर क्या की गई थी, प्रारंभ की गई थी दींगा गंवर गणगौर, ठीक है। मेवाड़ भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है भाई, उदयपुर की जगह क्या मिल सकता है, मेवाड़ भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर करना है, इस बात का ध्यान रखना। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, चैत्र माह में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा।
यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेजाजी के चबूतरे को थान कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। पुजारी को क्या कहते हैं? शरणागत, सोहड़, गोड़ला है दोस्तों देव जी। तेजाजी के पुजारी को दोस्तों गोड़ला कहते हैं। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ी सी बात हम तेजाजी की कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए तेजाजी की बात करूँ तो तेजाजी का जन्म दोस्तों खड़नाल नागौर में हुआ था भाई, खड़नाल नागौर में दोस्तों तेजाजी का क्या हुआ, जन्म हुआ, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना, मैं जन्म की बात कर रहा हूँ, तेजाजी के जन्म की बात, ठीक है। अगर तेजाजी का दोस्तों मुख्य मंदिर पूछे, मुख्य मंदिर पूछ ले आपको, या दोस्तों इसका मुख्य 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 मंदिर हो गया दोस्तों, मुख्य स्थान हो गया तेजाजी का, मुख्य स्थान कहाँ पर है? तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, ये सुरसुरा धाम, सुरसुरा धाम दोस्तों कहाँ है? ये अजमेर में पड़ता है हमारा सुरसुरा धाम। यहाँ पर तेजाजी का मुख्य मंदिर या मुख्य स्थान है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों अगर इसके अलावा अगर आपको पूछ ले कि तेजाजी का ससुराल कहाँ पर है, ससुराल कहाँ पर है तेजाजी का, तब आपको करना है भाई ससुराल करना है पनेर में दोस्तों ससुराल है, है ना, इस बात का ध्यान रखना। इसके अलावा देखिए दोस्तों तेजाजी के उपनाम अक्सर एग्जाम में पूछता है, तो तेजाजी को काला बाला का देवता भी कहते हैं। काला बाला का देवता किसे कहते हैं? तेजाजी को कहते हैं। इसके अलावा तेजाजी को दोलिया वीर भी कहते हैं भाई। दोलिया वीर किस लोक देवता को कहा जाता है? तो दोलिया वीर दोस्तों तेजाजी को ही कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए मैं तेजाजी की और बात करूं तो तेजाजी दोस्तों लोक देवता तेजाजी हैं। यहाँ पे नोट करना, लोक देवता तेजाजी जो लाछा गुजरी थी, लाछा गुजरी थी, लाछा गुजरी, तो मेर के मीणाओं से लाछा गुजरी की गायों को छुड़ाते हुए, है ना, गायों को छुड़ाते हुए दोस्तों, छुड़ाते हुए क्या हुए थे भाई, ये शहीद हुए थे। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, है ना। तो तेजाजी कौन या किसके द्वारा दोस्तों गायों को छुड़ाते हुए शहीद हुए थे? तो मेर के मीणाओं से लाछा गुजरी गायों को छुड़ाते हुए, ठीक है। इस बात का दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना। अक्सर एग्जाम में दोस्तों एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि राजस्थान के कौन कौन से लोक देवता, कौन कौन से लोक देवता गायों को छुड़ाते हुए शहीद हुए। कितना गजब का प्रश्न है, गायों को छुड़ाते हुए या दोस्तों गायों का संरक्षण करते हुए शहीद हुए थे। तो यहाँ पे नोट करना, राजस्थान के ऐसे तीन ही लोक देवता हैं, पाबूजी, गोगाजी और तेजाजी। आपको याद करना है पीजीटी, पाबूजी, गोगाजी, तेजाजी दोस्तों गायों को छुड़ाते हुए शहीद हुए थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के ऐसे तीन ही लोक देवता हैं भाई, याद कर लेना, इतना गजब का कंसेप्ट दोस्तों, ठीक है। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बड़ा आसान सा प्रश्न दोस्तों, एक क्वेश्चन मैं आपको काफी बार बता चुका हूँ और देखिए दोस्तों यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, काफी बार पूछ लेता है। कालीबाई कहाँ से संबंधित है? रास्तापाल डूंगरपुर से संबंधित है। रास्तापाल हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो डूंगरपुर में हुआ था। रास्तापाल सत्याग्रह से संबंधित कौन व्यक्ति था? तो कालीबाई थी। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर करना है क्वेश्चन दोस्तों बार बार राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। आपको दिखने में आसान लग रहा होगा लेकिन दोस्तों बहुत गजब का प्रश्न है, ठीक है। रास्तापाल हत्याकांड पूछे तो डूंगरपुर में हुआ था, ये डूंगरपुर से संबंधित है दोस्तों, है ना। रास्तापाल नामक जगह कहाँ है? डूंगरपुर में, ठीक है ना। तो गलती मत करना, उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए भाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह, पहला प्रश्न तो ये बन गया कि अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो तख्त सिंह थे। इसने दोस्तों किसके नेतृत्व में सेना अजमेर भेजी थी, है ना। मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने किसके नेतृत्व में सेना अजमेर भेजी थी? कुशल राज सिंघवी, अर्जुन सिंह, रामचंद्र या दोस्तों हीरालाल। कितना गजब का प्रश्न है भाई, लेवल देखिए क्वेश्चन का। आप दोस्तों लेवल की बात करते हो ना तो पेपर में दोस्तों कोई लेवल नहीं होता, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कुशल राज सिंघवी के नेतृत्व में दोस्तों जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने अठारह सौ सत्तावन क्रांति में सेना कहाँ भेजी थी? अजमेर में। ये अजमेर भी याद रखना, कहाँ भेजी थी सेना? अजमेर में भेजी थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। अगर दोस्तों मैं बात करूं कि अगर आपको पूछ ले कि राजस्थान एकीकरण के समय, राजस्थान एकीकरण के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो दोस्तों हनुवंत सिंह थे, है ना, हनुवंत सिंह थे जोधपुर के महाराजा हनुवंत सिंह। तो दोस्तों कहाँ पर मिलना चाहते थे? पाकिस्तान में मिलना चाहते थे दोस्तों, इस बात का आप ध्यान रखना, ठीक है। तो जोधपुर के महाराजा हनुवंत सिंह थे तो पाकिस्तान में मिलना चाहते थे जोधपुर एकीकरण के समय, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान रखना, बड़ा गजब का प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बात हो रही है भूप सिंह की। भाई भूप सिंह का संबंध किस किसान आंदोलन से था? देखिए एक क्वेश्चन को एग्जामिनर ने कितना घुमाया है। अगर आपको सीधा पूछता तो सीधा पूछता कि दोस्तों विजय सिंह पथिक, विजय सिंह पथिक का संबंध किस किसान आंदोलन से था, तो आप दोस्तों कर देते बिजोलिया किसान आंदोलन से। इसके पीछे का लॉजिक समझिए कैसे। विजय सिंह पथिक दोस्तों इसका मूल नाम क्या है? मूल नाम क्या है दोस्तों? तो भूप सिंह गुजर दोस्तों, भूप सिंह गुजर दोस्तों विजय सिंह पथिक का मूल नाम है, है ना। तो भूप सिंह का संबंध किस किसान आंदोलन से है? बिजोलिया किसान आंदोलन से, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। विजय सिंह पथिक को दोस्तों राजस्थान में, राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक कहते हैं, इस बात का ध्यान रखना। राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक किसे कहा जाता है? विजय सिंह पथिक को कहा जाता है। अगर आपको पूछ ले बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक किसे कहते हैं, तो गलती से विजय सिंह पथिक मत कर देना, साधु सीताराम दास को कहते हैं, साधु सीताराम दास को कहते हैं, ठीक है ना। साधु सीताराम दास को क्या कहते हैं? बिजोलिया किसान आंदोलन का जनक। और विजय सिंह पथिक को राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक कहते हैं, इस बात का ध्यान रखना। अगर मैं थोड़ी सी बात करूँ दोस्तों इस भूप सिंह की, भूप सिंह का मतलब दोस्तों विजय सिंह पथिक की बात करूँ मैं थोड़ी सी, यहाँ पे नोट करना भाई, बड़ी गजब की बात बताने वाला हूँ। विजय सिंह पथिक की दोस्तों अगर मैं बात करूँ तो इसने दोस्तों उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, नोट करना, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में दोस्तों राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी। किसकी? राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ उन्नीस में। किसके द्वारा की गई? विजय सिंह पथिक के द्वारा। कहाँ पर की गई? तो वर्धा महाराष्ट्र में की गई। वर्धा महाराष्ट्र में दोस्तों राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की गई। ये तो की बात वही राजस्थान सेवा संघ की, ठीक है जी। अब दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो राजस्थान केसरी समाचार पत्र है, राजस्थान केसरी समाचार पत्र है, वो दोस्तों कहाँ से प्रकाशित होता था? तो उन्नीस सौ उन्नीस में राजस्थान सेवा संघ के द्वारा वर्धा महाराष्ट्र से दोस्तों विजय सिंह पथिक इसके क्या थे? संपादक थे। इसके संपादक थे विजय सिंह पथिक राजस्थान केसरी समाचार पत्र के, ठीक है। तो ये इसके द्वारा दोस्तों प्रकाशित किया जाता था राजस्थान सेवा संघ के द्वारा। एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि राजस्थान सेवा संघ के द्वारा निम्न में से कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित किया जाता था उन्नीस सौ उन्नीस में वर्धा महाराष्ट्र, राजस्थान केसरी, ठीक है। अब दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा गया है कि राजस्थान सेवा संघ का, राजस्थान जो सेवा संघ है हमारा, सेवा संघ है, यहाँ पे नोट करना, जो राजस्थान दोस्तों सेवा संघ है इसका भाई अजमेर, अजमेर स्थानांतरण कब किया गया? अजमेर ट्रांसफर इसका कब हुआ? वर्धा महाराष्ट्र से अजमेर स्थानांतरण कब हुआ? तो दोस्तों उन्नीस सौ बीस में। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। राजस्थान सेवा संघ का वर्धा महाराष्ट्र से अजमेर स्थानांतरण कब हुआ? तो उन्नीस सौ बीस में हुआ दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। बड़ा गजब का प्रश्न दोस्तों, I hope आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा। हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा? हमारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिजोलिया किसान आंदोलन, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या होगा। क्वेश्चन नंबर आठ हमारा क्या बोल रहा है देखिए दोस्तों, राजस्थान निर्माण के प्रथम चरण मत्स्य संघ में, मत्स्य संघ दोस्तों नाम रखने का सुझाव किसने दिया था? जो राजस्थान एकीकरण का मत्स्य संघ है प्रथम चरण दोस्तों, वो किसकी सिफारिश पर दोस्तों नाम रखा गया था? पी सत्यनारायण राव समिति, के एम मुंशी, एन बी गाडगिल या दोस्तों सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो दोस्तों जो मत्स्य संघ नाम रखा गया था वो दोस्तों हमारा के एम मुंशी की सिफारिश पर रखा गया था, राजस्थान एकीकरण का प्रथम चरण मत्स्य संघ। इसमें देखिए दोस्तों चार रियासतों को मिला गया, अलवर, भरतपुर, धौलपुर और दोस्तों करौली। इन चार रियासतों को मिलाकर दोस्तों मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। इसका नाम के एम मुंशी की सिफारिश पर रखा गया। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको इसका उद्घाटनकर्ता पूछ ले, उद्घाटन करता दोस्तों मत्स्य संघ का कौन है, तो यहाँ पे नोट करना एन वी गाडगिल। राजस्थान एकीकरण के प्रथम और द्वितीय चरण का उद्घाटन करता दोस्तों एन वी गाडगिल ही है। तीसरे चरण का हमारा दोस्तों जवाहरलाल नेहरू, चौथे चरण का सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों इसका अगर आपको राज प्रमुख पूछे, मत्स्य संघ का राज प्रमुख किसे बनाया गया, तो दोस्तों धौलपुर के शासक, धौलपुर के शासक दोस्तों उदयभान सिंह को, यहाँ पे नोट करना, उदयभान सिंह को दोस्तों मत्स्य संघ का क्या बनाया गया? राज प्रमुख बनाया गया, ठीक है। अगर आपको दोस्तों इसका प्रधानमंत्री पूछ ले, मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया, तो दोस्तों शोभाराम कुमावत को बनाया गया। ये अलवर से थे दोस्तों, शोभाराम कुमावत को दोस्तों मत्स्य संघ का क्या बनाया गया भाई? प्रधानमंत्री बनाया गया। उद्घाटन करता हो गया, राज प्रमुख हो गया, प्रधानमंत्री हो गया, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले कि मत्स्य संघ के भाई मंत्रिमंडल में कौन कौन से सदस्यों को शामिल किया गया, इसके मंत्रिमंडल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, इसके मंत्रिमंडल में शोभाराम कुमावत तो थे ही दोस्तों। इसके अलावा नोट करना दोस्तों युगल किशोर चतुर्वेदी, युगल किशोर चतुर्वेदी, ये नाम बड़े इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रट लेना। मत्स्य संघ के मंत्रिमंडल में एक शामिल सदस्य है युगल किशोर चतुर्वेदी। इसके अलावा दोस्तों हमारा मास्टर, मास्टर भोलानाथ, भोलानाथ, ठीक है, भोलानाथ, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे नोट करना चिरंजी लाल मिश्र, चिरंजी लाल मिश्र, ठीक है, डॉक्टर मंगल सिंह, डॉक्टर मंगल सिंह, ठीक है ना, डॉक्टर मंगल सिंह हो गया, मास्टर जुगल किशोर चतुर्वेदी हो गया, भोलानाथ हो गया। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों नोट करना शोभाराम कुमावत हमारा हो ही गया, ठीक है। तो ये सब नाम से दोस्तों जो हमारे मत्स्य संघ के मंत्रिमंडल में भाई शामिल सदस्य थे, ठीक है ना। रट लेना दोस्तों, बड़ा गजब का एक क्वेश्चन है। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर नंबर दोस्तों, उत्तर नंबर हमारा क्या बोला है, सुझाव किसने दिया था, तो के एम मुंशी की सिफारिश दोस्तों इसका नाम रखा गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अट्ठारह मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को राजस्थान एकीकरण का प्रथम चरण हुआ था। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर ने चित्तौड़ के दुर्ग पर अधिकार कब किया था? 15 अक्टूबर पंद्रह सौ बासठ, तेईस अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ, पच्चीस फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ, दोस्तों पंद्रह जून पंद्रह सौ बहत्तर। कितना गजब का प्रश्न है दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों नोट करना, अकबर ने चित्तौड़ के दुर्ग पर पूर्णतः दोस्तों अधिकार कर लिया था 25 फरवरी पंद्रह सौ अड़सठ को। उत्तर नंबर सी दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये बात हो रही है दोस्तों चित्तौड़ के तीसरे साके के समय की, तीसरे साके के समय चित्तौड़ में टोटल दोस्तों कितने साके हुए? तीन साके हुए थे। राजस्थान में सबसे ज़्यादा साके चित्तौड़ के दुर्ग में ही हुए, इसलिए दोस्तों इसको जौहर का किला भी कहते हैं। चित्तौड़ दुर्ग को क्या कहते हैं? जौहर वाला किला भी कहते हैं। जौहर वाला किला भी दोस्तों किसे कहते हैं? चित्तौड़गढ़ का किला को कहते हैं, क्योंकि इसमें दोस्तों तीन जौहर हुए थे या तीन साके हुए थे दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों ये साके कब कब हुए, ये एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चित्तौड़गढ़ का पहला साका हुआ था दोस्तों तेरह सौ तीन ईस्वी में, दूसरा साका दोस्तों पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी में, और तीसरा साका दोस्तों पंद्रह सौ सड़सठ और अड़सठ ईस्वी में दोस्तों हुआ था, इस बात का ध्यान रखना। तो दोस्तों ये तीसरे साके के समय की बात है, जब दोस्तों चित्तौड़ का राजा उस समय कौन था? उदय सिंह था। महाराणा प्रताप के बाप का नाम है उदय सिंह। तो ये दोस्तों उदय सिंह था उस समय पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के समय। और दोस्तों विपक्ष में कौन था इसके, विलन कौन था? अकबर। तो अकबर और उदय सिंह के मध्य जब दोस्तों पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में लड़ाई होती है तो उसमें दोस्तों उदय सिंह भाई लड़ता हुआ दोस्तों वीर गति को प्राप्त होता है। साथ में दोस्तों इस उदय सिंह के दो सेनापति जयमल फत्ता, जयमल, जयमल राठौड़ और पत्ता सिसोदिया, ये दोस्तों दोनों सेनापति थे उदय सिंह के। ये दोस्तों क्या हो जाते हैं, वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। और दोस्तों अकबर है, अकबर दोस्तों पूर्णतः 25 फरवरी 1568 को चित्तौड़गढ़ के दुर्ग पर क्या कर लेता है, अपना अधिकार कर लेता है। ठीक है, पूरा कंसेप्ट आपको क्लियर। उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था भाई, बड़ा गजब का प्रश्न है दोस्तों। अत्रि, कुंभा, संप्रीति, मंडन। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर तो दोस्तों उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मंडन था। कुंभलगढ़ दुर्ग का शिल्पी कौन था, मंडन। लेकिन दोस्तों अगर आपको राजस्थान के प्रमुख वास्तुकार दोस्तों एक साथ कहीं एक ही जगह पर दोस्तों लिखे हुए मिल जाए तो कहना ही क्या। तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना, राजस्थान के जो प्रमुख वास्तुकार दोस्तों हम बात करते हैं भाई कौन कौन है, है ना, स्थापत्य कला के। तो यहाँ पे नोट करना, अगर आपको पूछे दोस्तों हवा महल का वास्तुकार, हवा महल का वास्तुकार दोस्तों अगर आपको पूछ ले कि हवा महल का वास्तुकार कौन था, तो दोस्तों नाम आता है लालचंद उस्ता, लालचंद उस्ता का। ये हवा महल का वास्तुकार था जिसका निर्माण दोस्तों हवा महल ने, हवा महल का निर्माण किसने कराया था, 1799 ईस्वी में सवाई प्रताप सिंह ने, जयपुर के महाराजा। ठीक है, इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको पूछ ले यहाँ पे नोट करना कि दोस्तों विजय स्तंभ का वास्तुकार कौन है, विजय स्तंभ का दोस्तों वास्तुकार कौन है, तो जेता हो जाएगा भाई विजय स्तंभ का वास्तुकार। ठीक है ना, इस विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया था, तो महाराणा कुंभा ने कराया था दोस्तों सारंगपुर के युद्ध के विजय के उपलक्ष्य में। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अगर आपको पूछे रणकपुर के जैन मंदिरों का वास्तुकार, रणकपुर के जो जैन मंदिर है दोस्तों, रणकपुर के जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है, ये पाली में स्थित है भाई, इस बात का ध्यान रखना। इनके वास्तुकार, इनका वास्तुकार कौन था रणकपुर के जैन मंदिरों का, तो देपाक था, इस बात का ध्यान रखना। कौन था, देपाक। रणकपुर के जैन मंदिरों का वास्तुकार देपाक है। और दोस्तों देलवाड़ा के जैन मंदिरों का वास्तुकार पूछ ले, देलवाड़ा के जो जैन मंदिर है वो दोस्तों पांच मंदिरों के समूह है, उनमें से पांच मंदिरों के समूह में से दोस्तों एक मंदिर है लूण वसई जैन मंदिर, लूण वसई जैन मंदिर। तो देलवाड़ा के लूण वसई जैन मंदिर का वास्तुकार अगर आपको पूछे तब दोस्तों आपको, आपको करना है शोभन देव, शोभन देव। देलवाड़ा के लूण वसई जैन मंदिर का वास्तुकार कौन था, शोभन देव। एक दूसरा मंदिर और है देलवाड़ा का दोस्तों, यहाँ पे नोट करना विमल वसई, विमल वसई, ये लूण वसई है, ये विमल वसई है। तो देलवाड़ा के विमल वसई जैन मंदिर का वास्तुकार कौन था, तो कीर्तिधर करना आपको, कीर्तिधर। ये दोस्तों देलवाड़ा के विमल वसई जैन मंदिर का क्या था, वास्तुकार। अगर आपको जयपुर का वास्तुकार पूछे कि जयपुर का वास्तुकार कौन था, तो दोस्तों आपको करना है विद्याधर भट्टाचार्य, विद्याधर भट्टाचार्य। ये जयपुर का दोस्तों कौन था, वास्तुकार था। अगर आपको पूछे नौलखा, नौलखा बावड़ी का वास्तुकार कौन है भाई, नौलखा बावड़ी जो दोस्तों कहाँ पर स्थित है हमारी नौलखा बावड़ी, ये डूंगरपुर में स्थित है। और इसका दोस्तों वास्तुकार कौन था, यहाँ पे नोट करना, इसका वास्तुकार था लीलाधर, लीलाधर दोस्तों नौलखा बावड़ी का वास्तुकार था। अगर आपको पूछे त्रिमुखी बावड़ी ये कहाँ स्थित है, ये दोस्तों उदयपुर में स्थित है। और इसका वास्तुकार दोस्तों कौन था, तो नाडू गोड, नाडू गोड दोस्तों त्रिमुखी बावड़ी का वास्तुकार है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों हाल ही में आरपीएससी द्वारा एक क्वेश्चन पूछा गया था, नथमल, नथमल की हवेली जो जैसलमेर में स्थित है, इसका वास्तुकार कौन है? तो इसके वास्तुकार दोस्तों दो जने थे, एक का नाम था हाथी और एक का नाम था दोस्तों एंड लालू। हाथी एंड लालू दोस्तों नथमल की हवेली के वास्तुकार थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार कौन था? मंडन। तो दोस्तों ये सभी बातें दोस्तों ध्यान रखना, एक बार रिवीजन करा देता हूँ। कुंभलगढ़ दुर्ग का वास्तुकार मंडन, जयपुर का वास्तुकार विद्याधर भट्टाचार्य, नौलखा बावड़ी का लीलाधर, त्रिमुखी बावड़ी का दोस्तों नाडू गोड, नथमल की हवेली का लाल हाथी एंड लालू, हवा महल का वास्तुकार लालचंद उस्ता, विजय स्तंभ का जेता, रणकपुर के जैन मंदिर का देपाक, देलवाड़ा के जैन मंदिर जो लूण बसई जैन मंदिर उसका वास्तुकार शोभन देव, देलवाड़ा के विमल बसई जैन मंदिर का वास्तुकार कीर्तिधर। तो ये सभी वास्तुकार दोस्तों आपको याद रखना है। अक्सर इन्हीं में से दोस्तों एग्जाम में बार बार क्वेश्चन दोस्तों घूम फिर कर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? मंडन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन है, बागोर की सभ्यता निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? भीलवाड़ा में, जैसलमेर में, गंगानगर में, बीकानेर में। बागोर की सभ्यता दोस्तों भीलवाड़ा में स्थित है। किस नदी के किनारे स्थित है? तो कोठारी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, बागोर की सभ्यता। अगर आपको पूछ ले कि राजस्थान में सबसे पहले पशुपालन के दोस्तों साक्ष्य किस सभ्यता से मिले हैं, है ना, तो दोस्तों ये बागोर की सभ्यता से मिले हैं, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों ये तो होगी बागोर सभ्यता। अगर आपको पूछ ले दोस्तों कि बागोर की हवेली, बागोर की हवेली कहाँ स्थित है, तो गलती से भाई भीलवाड़ा मत कर देना, ये बागोर की हवेली दोस्तों उदयपुर में स्थित है, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। बागोर की हवेली पूछे उदयपुर करना है, बागोर सभ्यता भीलवाड़ा में कोठारी नदी के किनारे, ठीक है। सबसे पहले पशुपालन के साक्ष्य मिले। इसके दोस्तों उत्खनन करता पूछ ले कि बागोर सभ्यता को उत्खनन करता कौन है, तो वी एन मिश्र है भाई, वी एन मिश्र, ठीक है, ये इसका उत्खनन करता है, ठीक है। तो जैसा पूछे वैसा आपको आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की दोस्तों बात करूं तो यहाँ पे नोट करना, निम्नलिखित में से मेवाड़ के किस शासक को शिशु अवस्था में पन्ना दाई ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर बचाया था? मेवाड़ के किस शासक को बचाया था? महाराणा प्रताप को, राणा कुंभा को, महाराणा उदय सिंह को, या दोस्तों महाराणा मोकल को? तो महाराणा उदय सिंह की दोस्तों दाई का नाम है पन्ना दाई। इसको दोस्तों इस पन्ना दाई ने अपने पुत्र चंदन का बलिदान देकर दोस्तों बचाया था। किससे बचाया था भाई, है ना, बीरबल से बताया था। इस बात का ध्यान रखना। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर दोस्तों सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको पूछे इसलिए इसको मेवाड़ की पन्ना, सॉरी उदय सिंह की दाई कहते हैं, लेकिन आपको पूछे मारवाड़ की पन्ना दाई किसे कहते हैं, मारवाड़ की पन्ना दाई किसे कहते हैं? तो मारवाड़ की पन्ना दाई कहते हैं भाई गोरा दाई को, गोरा दाई को। इसने किसको बचाया था भाई? गोरा दाई को दोस्तों मारवाड़ के शासक अजीत सिंह को बताया था। जैसे पन्ना दाई ने इस महाराणा उदय सिंह को बताया था ना, वैसे दोस्तों इस गोरा दाई ने मारवाड़ के शासक अजीत सिंह को बताया था, इसलिए दोस्तों इसको अजीत सिंह की दाई भी कहते हैं गोरा दाई को, है ना। ये सीधा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि महाराणा उदय सिंह की दाई का नाम क्या है? पन्ना दाई। महाराणा अजीत सिंह की दाई का नाम क्या है? गोरा दाई, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अर्जुन लाल सेठी ने 1905 ईस्वी में वर्धमान पाठशाला की स्थापना किस शहर पर की थी? जयपुर में, कोटा में, करौली में या दोस्तों उदयपुर में। अर्जुन लाल सेठी का संबंध दोस्तों हमारे जयपुर जिले से था। उत्तर नंबर एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसने जयपुर में दोस्तों 1905 में वर्धमान पाठशाला की या वर्धमान विद्यापीठ की स्थापना की थी, ठीक है। उत्तर नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अक्सर एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जयपुर राज्य में, जयपुर में सर्वप्रथम, नोट करना, जयपुर में सर्वप्रथम सबसे पहले राजनीतिक चेतना का दोस्तों अलग जगाने वाला व्यक्ति कौन था? तो वो दोस्तों अर्जुन लाल सेठी ही था, इस बात का ध्यान रखना। और इसी अर्जुन लाल सेठी ने दोस्तों कहा था, इसी अर्जुन लाल सेठी ने कहा था अगर मैं राज्य की नौकरी करूंगा, यहाँ पे नोट करना, अगर मैं राज्य की दोस्तों राज्य की नौकरी करूंगा, नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को देश से बाहर निकालने का काम कौन करेगा? ये कथन किसका था? ये अर्जुन लाल सेठी का था दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उत्तर नंबर दोस्तों क्या हो जाएगा हमारा, एक नंबर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए, सो एक मिनट दोस्तों, आपको एक कंसेप्ट और बता देता हूँ भाई, यहाँ पे नोट करना, आपको मैं एक कंसेप्ट और बता देता हूँ। एक कोटा का नाम आया इसलिए कोटा को देखकर देखिए, अगर आपको पूछे वीर भारत सभा की स्थापना किसने की थी, वीर भारत सभा की स्थापना किसने की थी, तो दोस्तों केसरी सिंह बारहठ ने की थी। केसरी सिंह, केसरी सिंह बारहठ ने की थी। ये शाहपुरा से संबंधित है, शाहपुरा भीलवाड़ा से, ठीक है। केसरी सिंह बारहठ ने दोस्तों वीर भारत सभा की स्थापना की थी। कहाँ पर की थी भाई? कोटा में की थी। कब की थी? तो दोस्तों 1910 में की थी। इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, झीलों की नगरी दोस्तों किसे कहा जाता है? अलवर को, उदयपुर को, जयपुर को या दोस्तों बांसवाड़ा को। जो झीलों की नगरी दोस्तों हमारे उदयपुर शहर को कहा जाता है, सिटी ऑफ लेक्स। अगर आपको पूछ ले दोस्तों सिटी ऑफ स्टेप वेल्स किसे कहा जाता है, स्टेप वेल्स दोस्तों किसे कहा जाता है, तब आपको करना है बूंदी। बूंदी को बावड़ियों का शहर कहते हैं, सिटी ऑफ स्टेप वेल्स, ठीक है। अगर आपको पूछ ले दोस्तों city of wells, city of wells पूछ ले, इसका मतलब हो गया दोस्तों गंठियों का शहर किसे कहा जाता है, गंठियों, गंठियों का शहर दोस्तों किसे कहा जाता है, है ना, ये कहा जाता है हमारे झालरा पाटन को। झालरा पाटन को दोस्तों गंठियों का शहर कहा जाता है। City of wells, city of stepwells Bundi को कहते हैं, बावड़ियों का शहर। और सिटी ऑफ लेक्स किसे कहते हैं, झीलों की नगरी, ठीक है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। गुलाबी नगरी दोस्तों हमारे जयपुर को कहते हैं हम, है ना। इसके अलावा बांसवाड़ा को सौ टापुओं का शहर कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा आपको आंसर करना है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्या है, होप सर्कस के नाम से दोस्तों जाने जाने वाला स्मारक कहाँ है? ये दोस्तों हमारे वर्तमान में अजमेर में है, ब्यावर में या दोस्तों उदयपुर या अलवर में। तो दोस्तों होप सर्कस हमारे अलवर जिले में स्थित है। उत्तर नंबर दोस्तों एक बिल्कुल करेक्ट होगा। और इस अलवर जिले में एक किला का नाम है दोस्तों बाला किला, बाला दुर्ग दोस्तों। इस बाला दुर्ग को दोस्तों कुंवारा दुर्ग भी कहते हैं, इस बात का ध्यान रखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाला दुर्ग कहाँ स्थित है, अलवर में है, और इसको कुंवारा किला भी दोस्तों कहा जाता है, है ना, ठीक है, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बड़ा ही गजब का है भाई। क्या बोल रहा है, राजस्थान के प्रथम रेल मार्ग को निम्नलिखित में से किस वर्ष खोला गया था? अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिरपन, अठारह सौ तिरानवे दोस्तों अठारह सौ निन्यानवे। तो अठारह सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर को दोस्तों खोला गया था। बड़ा आसान सा प्रश्न है, उत्तर नंबर एक दोस्तों बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों निम्नलिखित में से कहाँ देश का सबसे अधिक और सबसे बड़ा सीसा दस्ता का एकल जमा है? मतलब दोस्तों सीसा दस्ते की सबसे बड़ी कान कहाँ स्थित है? रेवारा, देवपुरा, रामपुरा, आगुजा दोस्तों जावर। तो दोस्तों मैंने आपको कितनी बार बताया कि सीसा दस्ते की सबसे बड़ी खान जावर उदयपुर में स्थित है भाई। कहाँ पर स्थित है? जावर उदयपुर में शीशे दस्ते की सबसे बड़ी खान स्थित है। रामपुरा आगुजा दोस्तों ये भी शीशे दस्ते की खान है, ये भीलवाड़ा में स्थित है, ये भी भीलवाड़ा में स्थित है, ठीक है, लेकिन ये सबसे बड़ी खान नहीं है भाई, ठीक है। एक मिनट दोस्तों रुकिए, हाँ अब देखिए दोस्तों, ठीक है, अगर मैं बात करूँ दोस्तों ये तो होगी शीशे दस्ते की सबसे बड़ी खान। अगर मैं बात करूँ आपको पूछे कि रॉक फास्फेट की, रॉक फास्फेट की सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है, तो ये दोस्तों जामर कोटड़ा, जामर कोटड़ा हमारे दोस्तों ये भी उदयपुर में स्थित है, इस बात का दोस्तों ध्यान रखना, ठीक है। ये सबसे बड़ी खान कहाँ स्थित है? उदयपुर में स्थित है। तो दोस्तों आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों बड़ा गजब का कंसेप्ट आपका क्लियर होने वाला है। राजस्थान में भालुओं का पहला संरक्षित क्षेत्र कंजर्वेशन रिजर्व दोस्तों कौन सा है? Sunda Mata conservation reserve, Shakambhari conservation reserve, Gogelav conservation reserve या दोस्तों रोटू कंजर्वेशन रिजर्व। हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा दोस्तों उत्तर नंबर एक बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और ये सुंदा माता जो कंजर्वेशन रिजर्व है ना, ये राजस्थान के दो जिलों में दोस्तों स्थित है। एक तो है जालोर में, जालोर में, और इसके साथ है एक है सिरोही में, ठीक है। पहला क्वेश्चन तो ये बन गया यहाँ से। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से ये बनता है कि सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व है, ये राजस्थान का पहला बालू संरक्षित कंजर्वेशन रिजर्व है, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों और एग्जाम में क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि वर्तमान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व है, वर्तमान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व है, तो भाई छत्तीस कंजर्वेशन रिजर्व है वर्तमान में। अगर आपको क्वेश्चन दोस्तों ये पूछ लेता कि राजस्थान में पहला कंजर्वेशन रिजर्व क्षेत्र कौन सा है, समझिए इसको गायब कर दीजिए आप, इसको गायब कर दीजिए। अगर क्वेश्चन ऐसा आता कि राजस्थान में पहला संरक्षित क्षेत्र या कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है, तब आपको करना था बीसलपुर।
बीसलपुर दोस्तों राजस्थान का पहला कंजर्वेशन रिजर्व है, इस बात का ध्यान रखना। वर्तमान में कहाँ पर स्थित है? तो केकड़ी में स्थित है, वर्तमान में केकड़ी में स्थित है, ठीक है, वर्तमान में केकड़ी में स्थित है। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर शाकंभरी पूछे तो शाकंभरी हमारा भाई सीकर जिले में स्थित है, सीकर या नीम का थाना जिले में, नीम का थाना जिले में आ चुका अब तो शाकंभरी, ठीक है। गोगेला पूछे तो ये नागौर में स्थित है हमारा गोगेला। रोटू पूछे तो दोस्तों ये बारह जिले में स्थित है, कहाँ पर स्थित है? बारह जिले में स्थित है रोटू कंजर्वेशन रिजर्व। इसके अलावा देखिए दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन ये पूछ ले, यहाँ पे नोट करना कि राजस्थान का मैंने अभी आपको कितने बताया, वर्तमान में कितने कंजर्वेशन रिजर्व है? छत्तीस। राजस्थान का सबसे नवीनतम, नवीनतम कंजर्वेशन रिजर्व पूछे तो दोस्तों यहाँ पे नोट करना अमरख महादेव, अमरख महादेव जो कंजर्वेशन रिजर्व है कहाँ पर पड़ता है? ये हमारा उदयपुर में स्थित है, उदयपुर, उदयपुर में, ठीक है। ये दोस्तों राजस्थान का नवीनतम छत्तीसवां कंजर्वेशन रिजर्व है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको पैंतीसवां पूछ ले, पैंतीसवां कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान का कौन सा है? तो बालेश्वर है, बालेश्वर ये नीम का थाना में पड़ता है, नीम का थाना। यहाँ पर दोस्तों लोहे की खदानें भी हैं बालेश्वर में, ठीक है। तो ये दोस्तों बालेश्वर जो कंजर्वेशन रिजर्व है नीम का थाना में स्थित है हमारा, ये राजस्थान का पैंतीसवां कंजर्वेशन रिजर्व है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जैसा क्वेश्चन पूछे वैसा दोस्तों आपको आंसर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या होगा, यहाँ पर देखिए भाई क्या बोला है, राजस्थान में प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ किस वन्य जीव क्षेत्र से किया गया था? सरिस्का से, रणथंभौर से, केवलादेव से या दोस्तों मुकुंदरा हिल से। देखिए हमारे इस क्वेश्चन का आंसर उत्तर नंबर दोस्तों बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य जो सवाई माधोपुर में स्थित है। मुकुंदरा हिल्स हमारा कोटा में स्थित है। इसके अलावा केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य हमारा दोस्तों भरतपुर में स्थित है, ठीक है, और सरिस्का अलवर में स्थित है। अब मैं बात करूँ प्रोजेक्ट टाइगर की, तो ये दोस्तों देश में कब शुरू हुआ था? देश में शुरू हुआ था एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को। राजस्थान में दोस्तों वन्य जीव अभ्यारण्य रणथंभौर में दोस्तों कब से लागू किया गया? तो उन्नीस सौ चौहत्तर में दोस्तों इसको लागू किया गया था, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो प्रोजेक्ट टाइगर राजस्थान में कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ चौहत्तर में, देश में उन्नीस सौ तिहत्तर में, ठीक है। इतनी सब बातों का दोस्तों ध्यान रखना। I hope आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो चुका होगा। ये था दोस्तों आज का हमारा दोस्तों राजस्थान पशु परिचर भर्ती परीक्षा के लिए मॉडल पेपर दोस्तों, मॉडल पेपर बाईसवां भाई। इससे पहले दोस्तों मैं आपको टोटल 21 मॉडल पेपर कंप्लीट करा चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, पूरी पहले लिस्ट दे दूंगा, है ना, पूरी पहले लिस्ट दे दूंगा, जाकर दोस्तों आप देख लेना पार्ट ए और पार्ट बी। भाई पार्ट बी की भी दोस्तों आपकी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है पशु परिचर के लिए, जाकर देख लेना दोस्तों। भैंस की प्रमुख नस्लें दोस्तों, गायों की प्रमुख नस्लें, थ्योरी के साथ साथ दोस्तों आपको क्या मिलेंगे, क्वेश्चंस भी देखने को मिलेंगे ना, आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा एग्रीकल्चर सुपरवाइजर आदि सब दोस्तों जितने भी एग्जाम इनसे संबंधित है उन सभी एग्जाम में इस टॉपिक से संबंधित पार्ट बी से संबंधित दोस्तों जितने भी क्वेश्चन पूछे गए ना, टॉपिक वाइज दोस्तों आपको क्लासें देखने को मिलेंगी, तो जाकर दोस्तों जरूर देखना। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट किसी क्लास में जल्द ही।